Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहाँ अपलोड करता हूँ Bsc mathematics and physics से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स। इस वीडियो में बात कर रहे हैं हम यहाँ पे analogue digital electro analogelectronics के बारे में। एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स में हम देखते हैं यहाँ पे application of operational amplifier. Operational amplifier जो होते हैं उसके, उसका डिटेल वीडियो मैंने यहाँ पे अपलोड कर रखा है, जिसके उसमें टाइप्स, उसके आइडियल कंडीशंस, उसके वोल्टेज गेन, सारे कुछ हमने यहाँ पे डिस्कस किए। ऑपरेशनल एम्पलीफायर एक सर्किट होता है जिसके अंदर बहुत सारे डिफरेंशियल एम्पलीफायर्स लगाया जाता है। दो इनपुट होता है, पहला वाला जो होता है इसको अपन यहाँ पे इन्वर्टिंग कहते हैं, और ये जो टर्मिनल होता है वो नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल होता है, जिसमें हम यहाँ से इनपुट सिग्नल देते हैं उसको inverting, like inverting operational amplifier कहते हैं, और यहाँ से सिग्नल दिया जाता है यानी कि ये ग्राउंड होता है उस टाइम पे, तो अपन कहते हैं इसको नॉन इन्वर्टिंग। ये चीज़ आपको सारी क्लियर होनी चाहिए। प्रीवियस वीडियो में आप जाके इनका वीडियो देख सकते हैं, और यहाँ पे प्लेलिस्ट जो है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, या फिर आप यहाँ पे, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अटैच्ड है उसका लिंक, वहाँ जाके भी आप देख सकते हैं। वैसे तो चार से पांच एप्लीकेशन होते हैं, sign changer, scale changer, adder, differentiator, integrator circuit सारे होते हैं। तो यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं पर्टिकुलरली एडर सर्किट्स के बारे में। साइन चेंजर्स और इंटीग्रेटर, डिफरेंशिएटर सारे आपको हमारे प्रीवियस वीडियोज में मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सबसे पहले ये जो सर्किट आप देख रहे हैं, बेसिकली ये सर्किट यहाँ पे क्या होता है, ये यहाँ पे इन्वर्टिंग जो, अ, लाइक, अ, ऑपरेशनल एम्पलीफायर होता है उसका सर्किट है। तो जब इन्वर्टिंग की बात करेंगे तो ये we to जो होगा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ग्राउंड कर देंगे। ये we one से होता है यहाँ पे, ठीक है। अब we one यहाँ पे लगाएंगे तो बेसिकली अब एडर मतलब हमें कुछ बहुत सारे सिग्नल्स को ऐड करना है, तो मैं यहाँ से वोल्टेज अप्लाई कर रहा हूँ V one, V two, V three, V four, और इनके resistance corresponding R one, R two, R three and R four resistance है। यहाँ से जो करंट आ रहे हैं उसको हम I one current कह देंगे, ये आई टू करंट हो जाएगा, ये I three current हो जाएगा और ये आई फोर करंट हो जाएगा। इनपुट कर रहे हैं और टोटल जो करंट मिल रहा है वो क्या हो जाएगा, I one current हो जाएगा, सॉरी I current हो जाएगा। ये I current जो है वो यहाँ से पास हो रहा है, यहाँ पे इस, इस करंट को हम I dash current कह देंगे। ये बेसिकली फीडबैक करंट है, I dash कह दो या I F current कह देता हम इसको, I F current हो जाएगा। ये आउटपुट मिल रहा है यहाँ पे, ये जो है वो वी सी सी हो जाएगा और ये हो जाएगा V E E voltage supply. अब ये जो आपका यहाँ पे एम्पलीफायर होता है, इन्वर्टिंग के अंदर जो वैल्यू मिलेगा आउटपुट में वो आपको आउट ऑफ फेज मिलेगा, ऑलवेज नेगेटिव मिलेगा। फिर हम यहाँ पे एक साइन चेंजर का यूज कर देंगे जो कि उसके साइन को चेंज कर देगा। नाउ ये सारी चीजें मैंने यहाँ पे लिख रखा है। This circuit is capable to capable of adding the input signal. आप इनपुट सिग्नल दे रहे हैं उनको ये ऐड करके आपको दे देगा, ठीक है। And, uh, input signal, adding the input signal appeared at output as shown in the figure. यहाँ पे आपको इस फिगर में दिख रहा है। तो क्या हो रहा है, in the circuit above the operational amplifier has used in inverting mode. Inverting operational amplifier जो है उसका उस वाले टाइप को हमने यहाँ पे यूज किया है, in which number of signals V1, V two V three यहाँ पे हमने यहाँ पे ऐड कर रखा है, इनको हमें यहाँ पे ऐड करना है। तो पहले हमको टोटल जो आई मिल रहा है करंट उसका आई की बात करना, तो basically I is equals to I one plus I two plus I three plus I four. तो टोटल इनपुट कितना हो रहा है करंट, तो हमें क्या करना पड़ेगा, आई वन का वैल्यू। तो देखो आई वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, आई वन का वैल्यू अगर मैं यहाँ से निकालता हूँ तो आई वन किसके बीच में है, देखो आई वन इस वाले रजिस्टर और इस वाले, इसको हम कहेंगे वी, इस और इसके बीच में, यानी कि ये जो है यहाँ पे वी टू मत कहो यार, एक काम करते हैं इसको वी डैश कह देते हैं और ये वी हो जाएगा, ठीक है। तो ये टर्मिनल और ये टर्मिनल के बीच में आपको ये मिल रहा है, यानी कि this terminal and this terminal, इनके बीच में इनकी वैल्यू मिल रही है। तो करंट क्या हो जाएगा, देखो बेसिकली करंट वोल्टेज क्या होता है, चलो पहले वोल्टेज के बारे में बात कर लेते हैं। वोल्टेज क्या हो जाएगा, वोल्टेज होगा यहाँ पे V one minus V is equals to, voltage is equals to current, तो ये हो जाएगा I one into R one. तो यहाँ से आपको आई वन क्या मिल जाएगा, V one minus V upon R one मिल जाएगा। सिमिलरली आगे इसी टाइप से सब कुछ लिख देंगे तो आई टू क्या मिल जाएगा, V one sorry V two minus V upon R two मिल जाएगा। सिमिलरली आई थ्री की बात करेंगे तो वो V three minus V upon R three हो जाएगा। सिमिलरली आई फोर की बात करेंगे तो वो V four minus V upon R four हो जाएगा। तो इस टाइप से हमारे पास में सारी इक्वेशन आ गई। इन सभी को क्या कर देंगे, put in equation number one, इसको हम कह देंगे इक्वेशन नंबर वन। तो जो टोटल करंट आपको यहाँ से मिलेगा उस सब में से क्या हो रहा है, वी कॉमन आ जाएगा। तो बेसिकली टोटल करंट जो मिलेगा उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इनको ऐड कर देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से टोटल करंट ये हो जाएगा V one upon R one minus, देखो V one upon R one हो जाएगा, यहाँ पे इसको चलो एक बार लिख देते हैं, तो V one minus V upon R one plus यहाँ पे हो जाएगा V two minus V upon R two plus V three minus V upon R three plus V four minus V upon R four हो जाएगा। तो यहाँ से हम बात कर रहे हैं कि due to concept of virtual grounding, तो जब वर्चुअल ग्राउंडिंग होता है बाय वर्चुअल ग्राउंडिंग, तो वर्चुअल ग्राउंडिंग होता है, इसका मतलब वी वाला जो टर्मिनल है, बेसिकली वैसे तो ग्राउंड तो मेनली ये होता है, लेकिन वर्चुअल ग्राउंडिंग कहता है कि जब आपको पोटेंशियल सेम करना है, आपको इनफाइनाइट यानी कि आइडियल कंडीशन लानी है इस इन्वर्टिंग एम्पलीफायर, ऑपरेशनल एम्पलीफायर की, तो वहां पे आपके पास में इनफाइनाइट उसका एम्पलीफायर गेन होना चाहिए। तो यहाँ पे इसको भी आपको क्या करना पड़ेगा, ग्राउंड करना पड़ेगा, मतलब वी का वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो जब वी जीरो हो जाएंगे ना तो आई क्या हो जाएगा आपके पास में, I is equals to V one upon R one plus ये हो जाएगा V two upon R two plus V three upon R three plus ये हो जाएगा V four upon R four. ये आपके पास में टोटल करंट इसका मिल जाएगा जो कि इनपुट के फॉर्म में जाएगा। नाउ अब हमें जब ये करंट दे रहे हैं तो क्या हो रहा है, आर के अक्रॉस जो हमने आर यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रखा है, इस आर रेजिस्टेंस के अक्रॉस क्या करना है आपको, बेसिकली इस सब का ऐड करना ना, आर रेजिस्टेंस के अक्रॉस आपको ये वैल्यू देखना है। तो टोटल जो आउटपुट मिलेगा वो क्या हो जाएगा, टोटल आउटपुट मिलेगा जो माइनस एम्पलीफायर करंट और आर एफ के इक्वल मिलेगा, ठीक है, एम्पलीफायर करंट और आर एफ के इक्वल मिलेगा, ठीक है। अब आर एफ को मैं जनरली आर ही लिख रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, आर इन सब का इक्विवेलेंट हो जाएगा, ठीक है, आर आई एफ हो जाएगा। नाउ अब जब बात कर रहे हैं हम यहाँ पे बेसिकली लाइक इनफाइनाइट है ना due to infinite input resistance तो यहाँ पे इनपुट इंपीडेंस जो होता है आइडियल के अंदर इनपुट इंपीडेंस इनपुट इंपीडेंस जो होता है, वो इनपुट इंपीडेंस यहाँ पे इनफाइनाइट होता है। इनपुट इंपीडेंस जो होता है वो इनफाइनाइट होता है। तो उसके अंदर IF जो होता है वो बेसिकली I के इक्वल हो जाएगा। तो IF की जगह मैं आई लिख दूँगा तो V is equals to minus I into R हो जाएगा। आई का वैल्यू हमारे पास में है तो क्या हो जाएगा? वी आउटपुट हमें तो आउटपुट निकालना ना V output is equals to minus A तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे V one upon R one plus ये हो जाएगा V two upon R two I का वैल्यू हमने निकाल लिया था V three upon R three plus ये हो जाएगा V four upon R four into ये हो जाएगा आर अब हम क्या कर रहे हैं, सारे जितने भी यहाँ पे रजिस्टर्स है ना, उन सबको इक्वल कंसिडर कर रहे हैं। अगर ये सारे इक्वल हैं R two R three and ये हो जाएगा आर फोर ये सारे आर के इक्वल है। तो ये कॉमन आ जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ पे minus V one plus V two plus V three plus V four upon ये हो जाएगा आर इंटू ये हो जाएगा आर ये कैंसिल होते ही यहाँ से आ जाएगा V output is equals to minus of V one plus V two plus V three plus V four अब यहाँ पे तो आपको मिल रहा है साइन चेंज यानी कि इसका मतलब ये आउट ऑफ़ फ़ेज़ मिल रहा है। साइन चेंज मिल रहा है मतलब क्या हो गया? आउट ऑफ़ फ़ेज़ यहाँ पे मिल रहा है, लेकिन ऐड तो हो गया, सारे सिग्नल ऐड तो हो गए, लेकिन आउट ऑफ़ फ़ेज़ मिल रहा है। तो जब आउट ऑफ़ फ़ेज़ मिल रहा है, साइन का कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है तो क्या करेंगे? ये जो V1, V2, V3, V4 apply कर रहे हैं यहाँ पे R1, R2, R3, R4 यहाँ से जो आपको करंट मिल रहा है आई उसका क्या कर देंगे? आगे एक साइन चेंजर सर्किट लगा देंगे। This is basically sign changer circuit ये वन हो जाएगा वी वन ये वी टू हो जाएगा। तो साइन चेंजर सर्किट क्या करता है? यहाँ तक आपको जो आउटपुट मिल रहा है V output is equals to minus V one plus V two plus V three plus V four ये इसका साइन चेंज कर देगा, यानी कि यहाँ पे आपको जो मिलेगा वो V one plus V two plus V three plus V four मिलेगा। तो ये एक प्रॉपर वैल्यू यहाँ पे दे देगा। So this is the all about the like adder circuit और यहाँ पे हमने पूरा एडर सर्किट के बारे में डिस्कस किया है। आई होप आपको पूरा टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। So thanks for watching my video keep watching MS Maths and इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.